हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Nsa vs Stc के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे Assam t20 championship का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की तीन से चार टीम प्लस आपको यहाँ पे weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी वीक रहेगी और आपको इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, जब आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। और फर्स्ट ऑफ ऑल बात की जाए तो यहाँ पे आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करते हो तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। सो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए। अब आते हैं वीडियो के मेन मुद्दे पे। देखो यहाँ पे जो मैच टूर्नामेंट रहा अभी तक लो स्कोरिंग देखने को मिला। जो पहला मैच रहा था उसमें एक टीम ने 71 74 स्कोर किए थे, बट उसके बाद अभी तक जितने मैच रहे हैं वहीं 120, 110 और बहुत लो स्कोरिंग रहे। इवन यहाँ पे 60, 70, 80 या फिर 50 से नीचे भी स्कोर किया। तो एक low scoring tournament so far tournament अभी तक रहा है। और अगर बात की जाए तो ये चीज़ फॉलो करते हुए देखते हैं तो यहाँ पे आप मान के चलते हो 120 से ऊपर आपको स्कोर देखने को ज़्यादा नहीं मिलने वाला, ठीक है। अगर बात की इन्वेस्टमेंट तो मेरे अकॉर्डिंग आप इस मैच में इन्वेस्टमेंट मैं बोलूँगा कि मीडियम ही रखना, उतना ज़्यादा मत करना, ठीक है। मीडियम इन्वेस्टमेंट इस मैच में आप कर सकते हो। बाकी यहाँ पे अगर बात की तो एक्सपेक्टेड स्कोर एक्सपेक्टेड रहेगा 120 के आए, उससे नीचे रहेगा, उससे ऊपर बहुत कम चांसेस है कि टीम स्कोर करेगी। बाकी वेदर क्लियर है, रेन का कोई भी चांस नहीं है, तो प्रॉपर आपको टाइम पे मैच स्टार्ट होते हुए नजर आएगा। वेन्यू जो रहने वाला है वो सेम ग्राउंड है, अमी गाँव cricket ग्राउंड गुवाहाटी का। तो पिच काफ़ी लो स्कोरिंग मतलब पिच रही है अभी तक। और बाकी बात की जाए तो यहाँ पे अभी तक Stc की टीम ने सोफा टूर्नामेंट में कितने मैचेस खेले हैं और अगर दूसरी टीम जो है वहाँ पे Nsa की टीम, एनएस की टीम, तो अगर देखा जाए Nsa की टीम, तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो दोनों टीम में अगर आप बोलोगे स्ट्रॉन्ग कौन सी है कौन सी वीक है, तो आप किसी भी टीम को फेवरेट नहीं मान सकते। कोई भी टीम किसी भी टीम को हरा सकती है, तो इसलिए अपनी दोनों टीम्स को आप फेवर करके चलो तो बेटर रहेगा। बाकी अगर बात की जाए Stc की टीम ने सोफा टूर्नामेंट में दो मैचेस खेले अभी तक। पहले मैच में 122 रन मारे पाँच विकेट के नुकसान पे और वो मैच जीत गए थे। कल वाले मैच में बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस रही, 43 पर ही टीम ऑल आउट हो गई।
जो दूसरी टीम थी उनको उन्होंने आई थिंक 91 या किसी कितने पर आउट कर दिया था, बट जो खुद अपनी टीम थी उनको फिर 43 पर आउट हो गई। तो बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस है इनकी बैटिंग के साथ, पर बॉलिंग के साथ अच्छी रही क्योंकि दूसरी टीम को भी इन्होंने अपने ऑल आउट किया था, बट उनकी टीम ने 90 प्लस स्कोर किया था और इनकी टीम तो 43 पे ऑल आउट हो गई। तो कहीं ना कहीं इनकी परफॉर्मेंस बैटिंग के साथ बहुत बेकार रही लास्ट वाले मैच में, वो मैच हार गए। पॉसिबल प्लेइंग 11 जो रहने वाली टीम की क्या रहने वाली है यहाँ पे, संजीव बर्मन जो टीम का कैप्टन है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस सोफा टूर्नामेंट में अभी तक करके आ रहा है। बॉलिंग से बैटिंग से बिल्कुल फ्लॉप रहा है, ध्यान रख के चलना। ये इसके क्लब लेवल की परफॉर्मेंस है, तेरह तिरालीस मैचेस में एट एट्टी नाइन रन से और 25 की एवरेज और तिरपन विकेट्स लिए 43 मैचेस में। तो कहीं ना कहीं 25 की एवरेज जो मेंटेन करिए काफ़ी अच्छी बैटिंग अच्छी कर लेता है, बट अभी तक टूर्नामेंट में बैटिंग अच्छी कर नहीं पाया दोनों मैचेस में, और बॉलिंग से 43 मैचेस में तिरपन विकेट्स लिए, तो बॉलिंग से काफ़ी बेटर रहा है। तो बॉलिंग से उसके अकॉर्डिंग ही इसने परफॉर्मेंस अभी तक टूर्नामेंट में करी है। बैटिंग से दोनों मैच में देखोगे तो एक मैच में जीरो मारे, दूसरे मैच में तीन रन मारे, तो बैटिंग से दोनों ही मैच में फ्लॉप रहा, पर बॉलिंग के साथ दोनों ही मैच में चार चार ओवर कंप्लीट करे। पहले मैच में तीन विकेट तो दूसरे मैच में कल वाले मैच में चार विकेट निकाले। तो कहीं ना कहीं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए one of the best pick आपके लिए संजीव बर्मन रहने वाला है। तो सेफेस्ट ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। दो मैचेस में सोफा टूर्नामेंट में सात विकेट निकाल चुका है। बाकी सुरजीत राजकुमार के बारे में बात की जाए तो अभी तक उतनी अच्छी बैटिंग करी नहीं, बट इसकी जो स्टैट्स है एवरेज है ठीक ठाक है डोमेस्टिक सर्किट में क्लब लेवल में। अड़साठ मैचेस में चौदह सौ बयानवे रन, अट्ठाईस की एवरेज मेंटेन करी और पच्चीस विकेट्स निकाले। तो कहीं ना कहीं देखोगे तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों मिल सकते हो, क्योंकि ओपनिंग करने आ रहा है। एक मैच में उन्नीस रन तो एक मैच में सोफा टूर्नामेंट में स्कोर किए हैं। बाकी विशाल सैकिया के बारे में अगर बात की जाए तो लास्ट मैच में जीरो पे आउट हुआ है और एक मैच खेला अभी तक और उसकी एवरेज कुछ अच्छी नहीं है, सिर्फ बारह की एवरेज मेंटेन करी हुई अपने डोमेस्टिक में भी, तो इसलिए हम थोड़ा इग्नोर ही करेंगे स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग दोनों में। बाकी अनूप भुजेल के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे सोलह की एवरेज है डोमेस्टिक में और आठ विकेट लिए उनतीस मैचेस में। ना मुझे बैटिंग से अच्छी एवरेज लगी ना बॉलिंग से कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा है, तो इसलिए मेरे को अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट नहीं बनता और उसके अकॉर्डिंग लास्ट मैच में कुछ खास नहीं किया। दो रन मारे जहां एक ओवर बॉलिंग करी कोई विकेट नहीं मिला, तो इग्नोर करेंगे। संभव वगैरह बैटिंग सेक्शन में अवेलेबल रहेगा और अभी तक टूर्नामेंट में सोफार पाँच और सोलह रन की दो इनिंग्स के लिए, जो कि कुछ खास बैटर नहीं है। और वैसे भी इसके डोमेस्टिक सर्किट की जो एवरेज है वो सेवनटीन की है, तो ऑलरेडी इसके स्टैट्स जो है डोमेस्टिक सर्किट उतनी अच्छी नहीं है और उसी अकॉर्डिंग देखा जाए तो इस टूर्नामेंट में बैटिंग कुछ खास अभी तक दो मैचेस में नहीं करी है। बॉलिंग करता है बट अभी तक इस टूर्नामेंट में बॉलिंग नहीं करी है, तो इसलिए इग्नोर करेंगे। बाकी है रजनीक मगर के बारे में, एक मैच में जीरो तो दूसरे मैच में तेरह रन मारे, दो मैचेस में अभी तक कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा नहीं है। और यहाँ पे देखोगे तो अट्ठारह की एवरेज डोमेस्टिक में, जो कि उतनी खास भी नहीं है, और बैटिंग से बॉलिंग से देखोगे तो बयालीस मैच में सात विकेट है। तो डोमेस्टिक में बॉलिंग करता पर यहाँ बॉलिंग नहीं कर रहा, पार्ट टाइम बॉलर है, बट ध्यान रखना हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला।
बाकी सत्यम जो उनका विकेट कीपर है, आपको लेना है तो ले सकते हो बैटिंग सेक्शन में। रीज़न क्या है कि विकेट कीपिंग कर रहा है और एक लो स्कोरिंग मैचेस में अगर विकेट कीपर को अगर तीन से चार कैचेस मिल जाए तो तीस बत्तीस पॉइंट तो वैसे ही हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं इस बेसिस पे आप अगर आपको लेना है बैटिंग सेक्शन में सत्यम के साथ जा सकते हो, क्योंकि विकेट कीपिंग टीम के लिए कर रहा है। पहले मैच में बीस not out मारे, दूसरे मैच में दो रन मारे और डोमेस्टिक के एवरेज भी कुछ खास नहीं, बट विकेट कीपिंग कर रहा है इसलिए हम टीम में ले सकते हैं, बैटिंग सेक्शन में अवेलेबल है। रिदीप मोहन जो इनका बॉलर है, अभी तक दोनों मैचेस में चार चार ओवर कंप्लीट करे और पहले मैचेस में एक विकेट मिला, दूसरे मैच में भी एक विकेट मिला, तो दो मैचेस में दो विकेट निकाल चुका है। और डोमेस्टिक के स्टैट्स भी कहीं ना कहीं रिदीप मोहन के अच्छे, तो इसलिए मैं रिदीप मोहन के साथ टीम में जाने वाला हूँ। और चाओ खुनलंग के बारे में बात की तो कल वाले मैच में बहुत अच्छी बॉलिंग करी, दो मेडन ओवर डाले, चार ओवर में एक विकेट लिया और कंप्लीट किया चार ओवर, तो इसलिए कहीं ना कहीं लेने वाला। और डोमेस्टिक में बयालीस मैचेस में बावन विकेट्स लिए, तो इसलिए कहीं ना कहीं स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में इसको ट्राई कर सकते हो। भले ही पहले मैच में सिर्फ दो ओवर बॉलिंग करी, कोई विकेट नहीं मिला, बट लास्ट मैच में पूरे चार ओवर कंप्लीट करे और एक विकेट लिया, तो इसलिए यहाँ पे टीम में बॉलिंग सेक्शन में लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी पुलकित जैन को ऑलराउंडर सेक्शन में मिस मत करना क्योंकि बहुत अच्छा बॉलर है। और इसके जो स्टैट्स है डोमेस्टिक में पैंतीस मैचेस में तेरह की एवरेज मेंटेन करी है बैटिंग से और सड़सठ विकेट है। बैटिंग से तो उतना खास नहीं पर बॉलिंग से बहुत बढ़िया बॉलर है। तो ऑलमोस्ट पैंतीस मैचेस में सिक्सटी सेवन विकेट है, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट पर मैच दो विकेट निकाल सकता है। और वही चीज़ फॉलो करते हैं, अभी तक दो मैचेस में चार विकेट ले चुका है इस टूर्नामेंट में भी यहाँ पे पुलकित जैन। और यहाँ पे कल वाले मैच में चार ओवर में तीन विकेट लिए, तो पहले मैच में चार ओवर में एक विकेट और पहले मैच में बैटिंग में तीन रन स्कोर किया, बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा ऑलराउंडर सेक्शन में। विशाल नेवर के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे दोनों ही मैच में तीन से चार ओवर बॉलिंग कर रहा है। पहले मैच में विकेट नहीं मिली तो दूसरे मैच में एक विकेट मिली है। थोड़ा मैं ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड करूंगा नेवर को। बाकी डेथ ओवर्स होता है पंद्रह से बीस ओवर के बीच का स्लॉट, जहां विकेट मिलने के चांस हाई रहते हैं, तो वहाँ आपको कौन सा बॉलर बॉलिंग करते हुए नजर आएगा, वहाँ आपको यहाँ पे एस बर्मन बॉलिंग करते हुए नजर आएगा, आर मोहन, बी नेवर और पी जैन। तो खासकर से यहाँ पे बर्मन, मोहन और पी जैन पे तो फोकस जरूर बना के रखना। बाकी बेंच पे जो प्लेयर बैठे हैं उनके स्टैट्स ये अवेलेबल है, आप चेक कर सकते हो। प्रत्यूष बोरा पहला मैच खेला था जहां सत्ताईस रन मारे थे, दो ओवर बॉलिंग की थी, एक विकेट लिया था। ध्यान रखना बैटिंग सेक्शन में अवेलेबल है, अगर टीम में आएगा तो मैं स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग दोनों में लेने वाला हूं, क्योंकि ऑलराउंडर का रोल प्ले कर सकता है और साथ साथ कैप्टनसी भी कर सकता है फिर टीम के लिए। ध्यान रखना प्रत्यूष बोरा पे नजर बनाए रखना, अगर आता है प्लेइंग इलेवन में तो बैटिंग सेक्शन में लेना है। अब किसकी जगह लेंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगा। इरफान अंसारी को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, विकेट कीपिंग करते हुए नजर आ सकता है टीम के लिए, यहाँ पे ध्यान रख के चलना अगर सत्यम प्लेइंग इलेवन में आता है तो। बाकी यहाँ पे है विश्वास को अभी तक दोनों मैच में मौका नहीं मिला। और अक्टूबर में जो इनका टूर्नामेंट हुआ था Assam t20 का, एक अक्टूबर में भी टूर्नामेंट हुआ था, उसमें दो मैच में सत्रह रन मारे थे, दो विकेट लेते, तो उस बेसिस पे आप लेना चाहो तो लोगे अगर अभी तक एक भी मैच नहीं खेला है। बाकी चंग में इतना खास नहीं है, इसकी इक्कीस चौदह की एवरेज और इक्कीस विकेट लिए बत्तीस मैचेस में। और यहाँ पे गोहेन पे मैं रखना बॉलिंग से काफ़ी अच्छे स्टैट्स है, इकतालीस मैचेस में पचास विकेट है, तो इस बेसिस में गोहेन को टीम में ले सकता हूँ अगर प्लेइंग इलेवन में आता है तो। खासकर से ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूँगा, स्मॉल लीग में हमारे पास जो बेटर ऑप्शन है दो मैचेस अभी तक खेले हैं उनको ही प्रेफर करेंगे। बाकी मुज़ाक्कर अली ने यहाँ पे बाईस मैच में छब्बीस विकेट लिए हैं। प्रांजल ने यहाँ पे बाई ग्यारह में से तेरह विकेट तो डोमेस्टिक के स्टैट्स हैं। ये वो प्लेयर्स है जो अभी तक मैच नहीं खेले, ये वाले, ठीक है, ध्यान रख के चलना, इनके यूज़ कर सकते हो स्टैट्स अगर कोई प्लेइंग इलेवन में आता है। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेरे यहाँ पे बर्मन बनने वाला है, यहाँ मेले बनने वाला है राजकुंवर, और यहाँ पे बॉलिंग विकेट कीपिंग में आप सत्यम के साथ सकते हो, बॉलिंग में रदीप मोहन, खुनलंग, यहाँ पे है पुलकित जैन, और यहाँ पे ग्रैंड लीग में नेवार को ट्राई कर सकते हो यहाँ पे Stc की टीम से। अब एनएससी की टीम से अगर बात की तो एनएससी की टीम ने सोफा टूर्नामेंट में सिर्फ एक ही मैच खेला और वो ये हार गए थे, पिचानवे आठ रन मारे थे और ये मैच ये हार गए थे। और भी उनके लिए पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहने वाली वो ये है, दिवाश हजारिका के बारे में बात की जाए तो बीस रन लास्ट मैच में मारे और जो इसकी डोमेस्टिक की एवरेज है वो 27 की मेंटेन की है, तो कहीं ना कहीं इससे मिलता है कि अच्छा बैट्समैन है टीम में, इसलिए मिस मत करना। बाकी है शरबन कुमार खौन जो इनका विकेट कीपर है, तो बैट विकेट कीपिंग सेक्शन में इसके साथ जा सकते हो, क्योंकि रीज़न क्या है विकेट कीपिंग में आपके पास और कोई बेटर ऑप्शन है, और दूसरा रीज़न ये है कि ओपनिंग प्लस विकेट कीपिंग कर रहे हैं यहाँ पे शरबन कुमार खौन, और चौबीस की डोमेस्टिक एवरेज है डोमेस्टिक सर्किट में, भले ही लास्ट मैच जीरो पे आउट हो गया पर आपके लिए सेफ ऑप्शन रहेगा विकेट कीपिंग में। बाकी है असार जो घंटाल जिसने डोमेस्टिक में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं करी है और लास्ट मैच में भी सिर्फ एक रन पे आउट हो गया, और बॉलिंग तो वैसे ज़्यादा करता नहीं, सात मैच में सिर्फ एक विकेट डोमेस्टिक में, तो इसलिए स्मॉल लीग में इतना सेफ ऑप्शन नहीं मानता। दीपांकर बोहरा के बारे में बात करें, दीपांकर बोहरा की उनतीस की एवरेज है डोमेस्टिक सर्किट में, और कल वाले मैच में भले ही आठ आठ रन पे आउट हो गया, लास्ट मैच में बोलूँगा, तो इसलिए कहीं ना कहीं मैं दीपांकर बोहरा को मैं आपको स्मॉल लीग में भी लेना के लिए बोल सकता हूँ, क्योंकि जो एवरेज है डोमेस्टिक में ट्वेंटी नाइन की, जो कि काफ़ी अच्छी है। इस चक्कर में दीपांकर बोहरा को आप स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। आमिर नूर अली के बारे में अगर बात की जाए तो तेरह की एवरेज मेंटेन करी है और बाईस मैचेस में इक्कीस विकेट है, पर मैच एक विकेट, तो कहीं ना कहीं देखोगे तो आपके लिए लेना चाहो तो ले सकते हो कि बैटिंग तो उतना खास एवरेज नहीं है, पर बॉलिंग से भी पर मैच सिर्फ एक ही विकेट है, तो आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में कंसीडर कर सकते हो। लास्ट मैच में सोलह रन मारे, जहां दो ओवर बॉलिंग करी और सिर्फ एक ही विकेट मिला है। सिद्धार्थ बरुआ के बारे में अगर बात की जाए तो लास्ट मैच में चार ओवर में सिर्फ एक ही विकेट ले पाया, बैटिंग से एक रन मारे, पर ध्यान रखना पर्सनली मुझे इसके जो स्टैट्स है बैटिंग में बॉलिंग दोनों में अच्छे लगे हैं। सैंतीस मैचेस में अट्ठाईस की एवरेज मेंटेन करी डोमेस्टिक में बैटिंग से, बॉलिंग से सैंतीस मैच में इक्यावन विकेट लिए हैं। तो इस बेसिस में अपने टीम में लेने वाला हूँ और आपको ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टनसी के लिए रिकमेंड भी करूँगा सिद्धार्थ बरुआ को। बाकी विकास कुर्मी ने सिर्फ एक रन मारा लास्ट मैच में, जाके इसके स्टैट्स अवेलेबल इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। जोकेश्वर भूमजी ने लास्ट मैच, भूमि ने बहुत अच्छी बॉलिंग की लास्ट मैच में, सात रन मारे, चार ओवर में चार विकेट ले गया। उससे पहले अक्टूबर में एक टूर्नामेंट हुआ था Assam t20 का, उसमें भी तीन मैच में चौबीस रन बनाए थे और पाँच विकेट लिए थे। उससे पहले अपने क्लब लेवल की परफॉर्मेंस देखोगे तो बैटिंग से उतने खास स्टैट्स नहीं, पर बॉलिंग से छत्तीस मैच में पचास विकेट है। और वही बॉलिंग से स्टैट्स को फॉलो करते हुए चार मैच में चार विकेट लिए, आपके लिए वाइस कैप्टन और कैप्टनसी के लिए एक अच्छी पिक बनने वाला टीम में। और सबसे बड़ी बात है कि स्टेट लेवल के प्लेयर्स के आगे मैंने प्लेन का साइन बना रखा है, असम के लिए स्टेट लेवल तक खेलता है। बाकी यहाँ पे है रोहित रोवेनियर, यहाँ पे लास्ट मैच में दस रन मारे, दो ओवर बॉलिंग करी, कोई विकेट नहीं मिला। बट ध्यान देने वाली बात है, पैंतीस मैच में छप्पन विकेट है डोमेस्टिक में, तो इसलिए आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हो।
माझी को लेने वाला हूँ, पवन माझी को। चार ओवर बॉलिंग करी, दो विकेट लिए और बैटिंग से चौदह रन मारे, इसलिए सेफ ऑप्शन रहेगा टीम में हमारे लिए। बाकी हमें मिंटू रॉय ने भी चार ओवर बॉलिंग करी जहाँ एक विकेट मिला। डेथ ओवर्स पंद्रह से बीस ओवर के बीच आपके लिए भूमेश बरुआ और यहाँ पे पी माझी बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बाकी इन प्लेयर के स्टैट्स अवेलेबल है जिनको अभी तक मैच नहीं खेले लास्ट वाला, उनके स्टैट्स आप चेकआउट कर सकते हो। मुझे किसी के भी पर्सनली कुछ खास स्टैट्स नहीं लगे हैं। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मुझे यहाँ पे हजारी का लगता है और यहाँ पे खोंद के साथ जा सकते हो। बाकी बोरा के साथ ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूँगा। और यहाँ पे है बरुआ, सिद्धार्थ बरुआ को लेना है। और यहाँ पे है जोगेश्वर भूमिस और यहाँ पे बॉलिंग में माझी और मिंटू रॉय को अपनी टीम में पिक कर सकते हो। फिलहाल आपको एक स्मॉल लीग की टीम और यहाँ पे तीन से चार ग्रैंड लीग की टीम दे रहा हूँ, तो फटाफट से पहले स्मॉल लीग की टीम को क्रिएट करते हैं। यहाँ पे कई कई टीम से दो बार क्रिएट हो गया, ध्यान रख के चलना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और कई ऐप्स को हम वीडियोस में शो नहीं कर सकते, इसलिए आप जो ऐप मैं वीडियोस में दिखा रहा हूँ आप सेम टीम को अदर ऐप में अगर लगाना चाहो तो लगा सकते हो, ठीक है। कोई क्रिएट का इशू नहीं आने वाला। बाकी हम इसी ऐप में खेलते हैं और काफ़ी लंबे टाइम से खेल रहे हैं, एक डेढ़ साल से ऊपर हो गया और काफ़ी अच्छी अर्निंग हमसे करी है। तो बाकी अगर आप टेलीग्राम पर जुड़ोगे तो आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। अब आते हैं मेन मुद्दे पे वीडियो के। स्मॉल लीग की टीम मेरे अकॉर्डिंग जो रहेगी आपके लिए वो ये रहेगी, इसमें एक आधा चेंज आप कर सकते हो। मैंने लिया यहाँ पे खौंद को ओपनिंग करेगा, विकेट कीपिंग करेगा। अंसारी लास्ट मैच में नहीं खेला था, अगर खेलता है तो ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा। बाकी ये रोनियर इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। बाकी मैंने लिया है बैटिंग सेक्शन में, आपको रीज़न बताऊंगा हर प्लेयर को लेने का। यहाँ पे मैंने हजारिका को लिया, ओपनिंग करेगा और अच्छे स्टार्ट है डोमेस्टिक में। राजकुमार भी ओपनिंग करेगा, इसके भी अच्छे स्टार्ट है, अट्ठाईस की एवरेज डोमेस्टिक में। और सत्यम को मैं जस्ट इसलिए ले रहा हूँ कि लास्ट मैच में विकेट कीपिंग मतलब टीम के लिए विकेट कीपिंग कर रहा है और मिडिल ऑर्डर बैटिंग कर रहा है। अब डी बोहरा के साथ जा सकते हो, स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग थोड़ा डिफरेंट बढ़ेगा, तो मैं शायद यहाँ पे लास्ट मोमेंट पे डी बोहरा को पिक कर सकता हूँ सत्यम की जगह। ये चीज़ ध्यान रख के चलना क्योंकि सेकंड डाउन बैटिंग कर रहा है। बाकी पी बोहरा अगर खेलेगा तो पहला मैच खेला जिसमें इसने सत्ताईस रन मारे और एक विकेट लिया था, इसलिए मैं यहाँ पे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों में रिकमेंड करूँगा। अगर ये प्लेइंग ग्राउंड में आता है तो थर्ड प्लेयर मेरा ये बन जाएगा, अदरवाइज मैं यहाँ पे डी बोहरा को पिक कर सकता हूँ सत्यम की जगह, तो ये मेरा एक ऑप्शन बन सकता है। बाकी अगर देखोगे तो मेरे अकॉर्डिंग एम अली को मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूँगा। और फिलहाल इसके अलावा मुझे Siddharth Agarwal as a batsman ही खेला तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। बाकी ऑलराउंडर है मैंने यहाँ पे लिया एस सिद्धार्थ बरुआ को, एस बर्मन को, यहाँ पे भूमिस को, यहाँ पे लिया पी जैन को। आपको मैं रिकमेंड करूंगा यहाँ पे ग्रैंड लीग के लिए गोहिन को अभी तक एक भी मैच नहीं खेला, पर बॉलिंग से स्टैट्स काफ़ी अच्छे हैं। भुजेल के स्टैट्स उतने इंपॉर्टेंट नहीं लगे और लास्ट मैच फ्लॉप रहा। और अली को मैं थोड़ा रिकमेंड नहीं करूँगा, तो मेरे चार प्लेयर ऑलराउंडर में ये रहेंगे। माझी को लिया यहाँ पे, खुलंग को लिया यहाँ पे मैंने, मोहन को लिया। आप खुलंग की जगह यहाँ पे जा सकते हो एम रॉय के साथ और नेवार के साथ, आर रोनियर के साथ, तो ये कुछ पिक बन सकते हैं ग्यारह प्लेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए। कैप्टनसी मैं देके जा रहा हूँ यहाँ पे बर्मन को वाइस कैप्टनसी, भूमिस को देके जा रहा हूँ। बाकी आपके जो वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी की और ऑप्शन खुलते हैं उसमें है एस बरुआ, पी जैन और फिलहाल ये ऑलराउंडर वाले प्लेयर को पिक करना है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए। बाकी मेरे अकॉर्डिंग जो ग्रैंड लीग की टीम वन आपके लिए रहने वाली है, मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम वन ये रहेगी। ग्रैंड लीग की टीम टू के बारे में अगर बात किया तो ग्रैंड लीग की टीम टू जो रहने वाली है मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए वो ये रहेगी।
और ग्रैंड लीग की टीम थ्री के बारे में बात करें तो ग्रैंड लीग की टीम थ्री मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये रहेगी। बाकी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की जो फाइनल अपडेटेड टीम होगी मैं आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको आपको ज्वाइन कर लेना। ध्यान रखना टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल से जुड़ने के लिए लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो मिलते हैं फाइनली टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।